नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे उल्टी रोकने की दवाइयों के बारे में। ulti hona कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स के अंदर वॉमिटिंग कहते हैं, तो ये वॉमिटिंग को हम किस तरह से रोक सकते हैं, वॉमिटिंग होती क्यों है और किस तरह से ये प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर सकते हैं, तो डिटेल में जानते हैं आज के VIDEO LECTURE में और जानते हैं उल्टी रोकने की दवाइयों के बारे में। तो ऐसे समझो कि आपको सीखना है डिटेल में बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं वॉमिटिंग के बारे में। तो सबसे पहले ये प्रॉब्लम के बेसिक के बारे में समझे तो एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है कि जिसके अंदर आप काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करते हैं, मतलब कि आपका जी घबराता है, उल्टी जैसा फील होता है, जी मतल मचलता है और आपकी बॉडी इस तरह से रिएक्ट करते हैं कि आपके स्टमक के अंदर रहा जो भी कंटेंट है उसको वो फोर्सफुली जो है वो खाली करना चाहती है, स्पेशली माउथ के थ्रू, के जिसके कारण जो भी पेट में रहा जो कंटेंट होता है वो वॉमिटिंग के थ्रू हमारे शरीर में से जो है वो बाहर आ जाता है। तो उसके कुछ सिम्टम्स देखें तो जब वॉमिटिंग होने वाली होती है तो उससे पहले किस तरह के सिम्टम्स डेवलप होते हैं। तो सबसे पहले कुछ सिम्टम्स ऐसे होते हैं कि जैसे कि आपको वर्टिगो जैसा फील होता है, मतलब कि आपको चक्कर आते हैं या फिर जो स्पिनिंग जैसा कहते हैं बॉडी के अंदर, ऐसा आप फील करते हैं। सेकंड हम देखें तो एक्सेसिव स्वेटिंग, मतलब कि पसीना होता है कि काफी ज्यादा आपको पसीना होने लगता है। तीसरा, कुछ केसेस के अंदर एब्डोमिनल पेन जैसा होता है, मतलब कि पेट में दर्द होता है। चौथा सिम्टम्स हम देखें तो आपके जो हार्ट बीट्स होते हैं या फिर जो आपके पल्स रेट होते हैं वो बढ़ने लगते हैं, मतलब कि दिल की जो धड़कन होती है वो काफी ज्यादा तेज हो जाती है। और नोजिया एंड फीवर जैसा आप फील करते हैं, मतलब कि जी मचलता है और बुखार आ जाना, तो ये भी कुछ सिम्टम्स देखने को मिलते हैं कि जब किसी को वॉमिटिंग होती है। छठा सिम्टम हम देखें तो कुछ जो केसेस होते हैं सीवियर, उसमें पेशेंट जो है वो बेहोश भी हो सकता है, फैंटनेस जैसा फील कर सकता है, बैलेंस इश्यू जो है हो सकता है उसको। तो अब समझते हैं कि यह प्रॉब्लम होता क्यों है, कौन से अलग अलग ऐसे रीजन है कि सबसे पहला है कि मोशन सिकनेस, कि जैसे आप ट्रैवलिंग करते हैं किसी भी तरह से, कि चाहे आप बस में ट्रैवल कर रहे हैं, कार के अंदर ट्रैवलिंग कर रहे हैं, ट्रेन, प्लेन वगैरह है, तो आपको जो है वो वॉमिटिंग जैसा फील होने लगता है। तो ये एक मोशन सिकनेस का प्रॉब्लम हम कहते हैं कि जिसके अंदर जो है वो आपको वॉमिटिंग जैसा फील होता है कि आपके शरीर के जो वॉमिटिंग सेंटर्स होते हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं और आप जो है वो वॉमिटिंग जैसा जो है वो फील करते हैं। सेकंड है मॉर्निंग सिकनेस। तो ये जो सिम्टम्स या फिर ये जो रीजन है वो स्पेशली डेवलप होता है प्रेगनेंसी के दौरान। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो उसमें ये मॉर्निंग सिकनेस जैसा फील होता है कि जिसमें स्पेशली आपको जी मचलता है, जी घबराता है और वॉमिटिंग जैसा जो है वो आप फील करते हैं।
तीसरा रीज़न हम देखें तो फूड पॉइजनिंग के कारण भी नोजिया वॉमिटिंग हो सकते हैं कि जो आपने कॉन्टामिनेटेड ऐसा फूड लिया है या फिर ऐसा कुछ पानी पीने में आया कि जो काफ़ी ज़्यादा दूषित था, काफ़ी जो है वो कॉन्टामिनेटेड फूड था, तो उसके कारण फूड पॉइजनिंग हो सकती है। चौथा एक रीज़न है यहाँ पे, वो है इनडाइजेशन। मतलब कि इनडाइजेशन जैसा अगर आप फील करते हैं तो ये भी एक रीज़न बनता है आगे जाके वॉमिटिंग का। फिर काफ़ी ज़्यादा एसिडिटी हो चुकी है आपको या फिर पेट में काफ़ी ज़्यादा गैस बन रही है तो उसके कारण भी आप जो है वो नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील करते हैं। छठा हम देखें तो बैक्टीरियल या फिर कोई वायरल इन्फेक्शन है कि आपको कोई पेट में इन्फेक्शन हुआ है, स्पेशली जो वॉमिटिंग का जो रीज़न होता है वो होता है कि आपके गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक में रहा कुछ ना कुछ इन्फेक्शन, कि चाहे कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है या फिर कोई वायरस के कारण इन्फेक्शन हुआ है, तो भी ये जो वॉमिटिंग के जो सिम्टम्स है वो डेवलप हो सकते हैं। फिर माइग्रेन हेडेक के अंदर वॉमिटिंग जो है वो खासकर देखने को मिलती है कि जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अलग अलग टाइप के जो हेडेक्स होते हैं, तो वो हेडेक में भी स्पेशली जो माइग्रेन टाइप का जो हेडेक होता है किसी को, तो उसमें लास्ट में जो है वो पेशेंट को जो है वो वॉमिटिंग हो सकती है। फिर जो प्रेगनेंसी का जो पूरा फेज है कि चाहे उसका फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, सेकंड है, थर्ड ट्राइमेस्टर है, तो प्रेगनेंसी के फेज के दौरान भी वॉमिटिंग जो है वो एक रीजन बनती है। नाइन्थ है रीजन ये है कि कुछ मेडिसिन की जो नोजिया वॉमिटिंग जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, जैसे कि अगर आप लंबे समय से कुछ एंटीबायोटिक्स ले रहे हैं या फिर आप एंटीबायोटिक ले रहे हैं तो भी उसके साइड इफेक्ट्स के तौर पे आपको वॉमिटिंग हो सकती है या फिर वॉमिटिंग जैसा फील हो सकता है। एंटी डिप्रेसेंट्स के कारण हो सकता है। फिर जो कैंसर के इलाज में जो दवाई यूज होती है जिसको हम स्पेशली कीमोथेरापी कहते हैं या फिर एंटी कैंसर ड्रग्स कहते हैं, उनके भी एक साइड इफेक्ट रहते हैं। या फिर जो ओपियोइड पेन मेडिकेशन है, उसके अलावा जो कुछ विटामिन है, मिनरल सप्लीमेंट्स है, आयरन वगैरह है, उनके साइड इफेक्ट्स के तौर पे भी आपको जो है वो वॉमिटिंग जैसा फील हो सकता है। और टेंथ रीज़न हम देखें तो वो है डायरिया या फिर स्टमक रिलेटेड इश्यू, मतलब कि जब आपको लूज मोशन आते हैं तो कई बार आप देखना कि डायरिया के साथ साथ वॉमिटिंग्स भी होती है पेशेंट को। तो ये कुछ ऐसे दस अलग अलग रीजंस हैं कि जिसके कारण ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तब उसके डायग्नोसिस के बारे में समझते हैं कि कैसे उसका निदान हो सकता है। तो ये जो दस रीजन तो हमने देखे, पर उसमें से कौन से रीजन के कारण आपको वॉमिटिंग जैसा हो रहा है, तो सबसे पहले एक फिजिकल एग्जामिनेशन जरूरी है, प्रॉपर एक पेशेंट को चेक करना जरूरी होता है कि जिससे आपको पता चले। सेकंड, उसके साइन एंड सिम्टम्स चेक करना जरूरी है, मेडिकल हिस्ट्री उसकी चेक करना जरूरी है कि जिससे आपको पता चले। एक प्रॉपर आपको एक पेशेंट काउंसलिंग करना पड़ता है कि जिससे आइडिया आता है कि पास्ट में कुछ बीमारियां हुई थी या, या नहीं, या फिर उसने कौन सी दवाइयाँ ली है पास्ट में। तो ये सब आइडिया आएगा जब आप प्रॉपर उसका एक पेशेंट काउंसलिंग करते हैं।
नेक्स्ट एक ब्लड एंड यूरिन टेस्ट यहाँ पे करना जरूरी है कि जिससे आइडिया आ सकता है कि कौन सा रीज़न है। फिर प्रेगनेंसी के कारण समझो कि ऐसा हो रहा है कोई फीमेल के अंदर, तो उसका प्रेगनेंसी टेस्ट जरूर से करना चाहिए। तो प्रेगनेंसी कंफर्म करने के लिए टेस्ट कर सकते हैं कि जिससे वॉमिटिंग्स के रीज़न आपको पता चल सके। अल्ट्रासाउंड स्कैन एक बार करा लेना चाहिए कि because जो लोअर एब्डोमेन का जो हमारा पूरा रीजन होता है कि या फिर जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक का जो लोअर पोर्शन है कि वहाँ पे कोई इन्फेक्शन है, वहाँ पे कोई इश्यू है, तो उसके कारण भी आपको नॉजिया वॉमिटिंग जैसा हो सकता है। तो ये हो गए अलग अलग डायग्नोसिस के जो फीचर्स वगैरह हैं। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट में, तो कुछ पहले कुछ होम रेमेडीज हम समझते हैं। तो अगर किसी को ऐसा नॉजिया वॉमिटिंग जैसा फील होता है, उल्टी जैसा फील होता है, तो उनको जो फ्रेश लेमन्स होते हैं उसका जूस लेना चाहिए, नींबू पानी वगैरह लेना चाहिए कि जिससे आप काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील करोगे। अगर ये पॉसिबल नहीं होता तो आप ऑरेंज जूस वगैरह ले सकते हैं, उसका जूस भी बनाकर पी सकते हैं या फिर डायरेक्टली ऑरेंज जूस वगैरह भी आप खा सकते हैं। फिर जो जिंजर का जो पीस होता है वो आप अपने माउथ में रख सकते हैं कि जिसके थ्रू भी आपको जो है वो वॉमिटिंग जो है वो कम हो सकती है। फिर चौथा है कि पेपरमेंट भी आप ले सकते हैं अगर जिंजर से आपको ठीक नहीं होता। पांचवा ऑप्शन यहाँ पे बनता है ल्यूकोराइस के जो रूट का। तो ल्यूकोराइस का ये जो रूट होते हैं उसको आपको एक छोटा सा जो टुकड़ा होता है वो आपके माउथ में रखना होता है कि जिससे वॉमिटिंग जो है वो आपकी जो है रुक जाती है। सिनामन जो दालचीनी होती है उसको भी आप as a home remedy use कर सकते हैं। फिर क्लाउड भी एक अच्छा ऑप्शन है कि अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हो, ट्रैवलिंग में ये आपको हो रहा है कि जैसे आप ट्रैवलिंग कर रहे हो और आपको नॉजिया वॉमिटिंग फील होता है, उल्टी हो जाती है, तो आप ट्रैवलिंग करते वक्त ही क्लाउ वगैरह जो लौंग है वगैरह उसको यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं मेडिसिन के ऑप्शन के। तो सबसे पहला जो हमारे पास पॉपुलर ऑप्शन है मेडिसिन का वो है प्रोमेथाजिन के जो टैबलेट्स का, कि इसका एक पॉपुलर आप ब्रांड यहाँ पे देख सकते हैं एवोमाइन करके। तो इसका जो डोज रहता है कि अगर आप ट्रैवलिंग करें तो ट्रैवलिंग के एक घंटा पहले जो है वो आप ले सकते हैं, जिसका डोज रहता है 25 से 50 M G oral per day, मतलब कि मैक्सिमम आप दिन में दो टैबलेट जो है वो ये ले सकते हैं। सेकंड हम देखें तो ऑन्डेनसेट्रॉन की जो टैबलेट्स आती है जिसका डोज रहता है चार से लेकर आठ एम जी हर आठ घंटे पे जो है वो पेशेंट उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ऑन्डेनसेट्रॉन के इंजेक्शन भी अवेलेबल होता है तो वो भी सेम डोज में जो है वो लगाया जाता है। फिर तीसरा ऑप्शन है ग्रेनिसेट्रॉन का, तो उसका जो हम डोज देखें तो एक से लेकर तीन मिलीग्राम जितना रहता है पर डे के हिसाब से। तो ये जो उसके मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख रहे हैं तो उसमें भी आप देखो तो ये जो टैबलेट है वो सिर्फ और सिर्फ एक मिलीग्राम की टैबलेट है। नेक्स्ट देखते हैं वो है डॉक्सिलामाइन करके, कि जो काफ़ी पॉपुलर है, स्पेशली जो मॉर्निंग सिकनेस के जो केसेस पेशेंट होते हैं या फिर प्रेगनेंसी के दौरान जिनको नॉजिया वॉमिटिंग जैसा काफ़ी ज़्यादा फील रहा है, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी मेडिकेशन है, सेफ मानी जाती है कि प्रेगनेंसी के अंदर नॉजिया वॉमिटिंग हो रही है तो ये डॉक्सिलामाइन जो है वो काफ़ी ज़्यादा सेफ है, कि जिसके अंदर कॉम्बिनेशन में पायरिडॉक्सिन भी रहता है और डॉक्सिलामाइन प्लस करके भी आती है, जो कॉम्बिनेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं जिसके अंदर पायरिडॉक्सिन भी है और साथ ही साथ फॉलिक एसिड भी रहता है। और जिसका हम डोज की बात करें तो 10 से लेकर 20 मिलीग्राम जितना रहता है बेड टाइम, और दिन में दो या तीन बार भी आप ले सकते हैं डॉक्टर के सलाह के अकॉर्डिंग टू। पांचवा हम देखें पॉपुलर मेडिकेशन जो वॉमिटिंग रोकती है वो है डोमपेरिडोन। तो डोमपेरिडोन के हम डोज की हम बात करें तो 10 से लेकर 40 मिलीग्राम रहता है दिन में तीन बार। पांचवा हम देखें ऑप्शन उसी के अंदर तो डोमपेरिडोन के डिस्पर्सिबल टैबलेट्स भी आते हैं कि जिसको डीटी कहा जाता है, जो 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल होती है। फिर उसी के वॉमिस्टॉप करके भी टैबलेट्स आते हैं, तो ये अलग अलग ब्रांड आपको मिल जाते हैं डोमपेरिडोन के अंदर। छठा ऑप्शन हमारे पास है वो है मैक्लिजिन का। तो मैक्लिजिन का यहाँ पे आप देखो तो 25 मिलीग्राम के टैबलेट है और उसका खासकर डोज रहता है 25 से लेकर 50 मिलीग्राम पर डे जितना। तो मान लो कि आप ये 25 mg वाली टैबलेट यूज़ कर रहे हैं तो एक सुबह या फिर एक शाम को या फिर हर दो डोज के बीच में एटलीस्ट आठ घंटे का टाइम इंटरवल जो है वो होना चाहिए। सातवां ऑप्शन उसी के अंदर हम देखें उससे पहले तो मैक्लिजिन का एक दूसरा एक ब्रांड देख सकते हैं यहाँ पे ग्लैडवर्ड करके। तो दो अलग अलग ब्रांड यहाँ पे आप देख सकते हैं, डिलीगन करके भी है और दूसरा जो है वो ग्लैडवर्ड करके है। सातवां ऑप्शन है हमारे पास वो है काफ़ी एक पॉपुलर है डायमेनहाइड्रीनेट करके है कि जो 25 मिलीग्राम या फिर 50 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में उसके जो टैबलेट्स है वो अवेलेबल होते हैं और उसका भी डोज हम देखें तो 25 से लेकर 50 मिलीग्राम पर डे जितना रहता है। आठवां ऑप्शन है वो है सिन्नारिजिन का कि जो वर्टिगो में भी यूज होती है कि अगर आपको चक्कर आते हैं और चक्कर आने के बाद वॉमिटिंग हो जाती है तो ये काफ़ी पॉपुलर मेडिकेशन है उल्टी रोकने के लिए। तो उसका भी डोज सिमिलर है 25 से लेकर 50 मिलीग्राम जितना ओरली पर डे जितना। और इसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं एफ डी सी का, कि जिसमें ये जो टैबलेट है वो 25 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल है। नाइन्थ ऑप्शन है वो है मेटोक्लोप्रामाइड का। तो वो खासकर 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ये टैबलेट अवेलेबल होती है और ये जो डोज है वो दिन में तीन बार ले सकते हैं हर छः या आठ घंटे के टाइम इंटरवल पे। टेंथ ऑप्शन है वो है प्रोक्लोरपेराजिन का कि जो स्टेमेटिल करके उसका काफ़ी फेमस ब्रांड है, तो उसका डोज रहता है पाँच से लेकर 25 मिलीग्राम ओरली या फिर इंट्रामस्कुलरली इंजेक्शन से भी उसको दिया जाता है पर डे के हिसाब से। तो यहाँ पे आप उसका इंजेक्शन भी देख सकते हैं कि जो खासकर 12.5 mg पर ml के डोज में जो है वो अवेलेबल होता है। तो ये थी अलग अलग ऑप्शंस उल्टी रोकने की दवाइयों के बारे में। तो ऐसे समझे कि आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.